हालो भीवार्स आशा गोरी शावे भाला अच्छेन आज आपने देख दागाबाँची क्यो आपे Windows आक्टिव करा हाई फिरची इन्टोर पर वेलकाम वांस अगेन वेलकाम वांस आक्टिव करा जोन्नों किसी शॉप्टरार आशे जेगलो लिंक आमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन ने दिया दबो वेलकाम देख आपने डाउनोड की ने कास कुरते भारावन आमारा जीप फायला कर दिया दबो जीप फायल्टा पूर्थमें डाउनोड कर पर जीप फायल्टा फूर्थमें स्टाक कोरनी बन स्टाक कोरा जन्नों स्ट ओके स्टाक यहाँन देखन एखाने चाइक्ट्याप फोल्डर आशे पूर्थम्टा KMSP को परेट्टा Microsoft Toolkit 2.5.3 आरेक्टा होलो Microsoft Toolkit 2.4.3 आरेक्टा रिट्रोडार यहीं चाइट्टेस सप्ट्रोर दियाए उन्डोस जेकोनो एडिशोन जेकोनो भार्षोन उन्डोस 7 होक उन्डोस 8 होक उन्डोस 8.1 होक आर उन्डोस 10 होकन जेकोनो Windows एक्टिप कर होय शुधू Windows जीना शाथे Microsoft रे जेगुला प्रोडाक्टा से जेमान Microsoft Office 2007 Microsoft Office 2013 2010 अथवा 2016 जेकोन भार्षोनेट Microsoft Office एक्टिप कर होय इस सप्टर रेगुलार माद धुन एखाने देखोन KMSP को शुधू Windows एक्टिप कर होय एटा जीना एटा देए Windows छाथे Office 2012 ट्यारओ आउ एक्टिप कर हाय एटा अश्ट इनिस्टल देए इरकली हाय आपसिप आफ्टिप्टोर नेक्सट एटा आर्कण कों कोची आज नाइ सुधू इनिस्टल दी एक्टा जाए एटा Windows चेरे साथे ओभीश एक्टिव करें एकाने देखुन आवार Windows चेरे अक्टिव होए गासे अल्रेडी एक्टिव होए गासे तासर आरा अन्नों सब्सक्राइब गुला काच्टिवर दखाई जे Microsoft Toolkit 2.5.3 Microsoft Toolkit 2.5.3 एटा आगे एक्टेब देखे रखुन जे Windows एर Home Edition, Windows 10 Pro भार्षनेर लाइसेंस की गुला एकान दिया रक्स अपना चाहिल एकान दिके लाइसेंस की कुपी कोरें स्वारा शोरी विकेने Windows एर रखन दिया एक्टिव करते बरें अथोबा Microsoft Toolkit एक्टा रण कोरा जोनों Run as Administrator तार पर कीशमा वुट्कोरता होँ यहाने जोधी आपने Windows एक्टिव कोरते चाहन तहां जो Windows ए Logos एक्टिव कोरता होँ आर जोधी Office एक्टिव कोरता होँ Office Logos एक्टिव कोरता होँ क्लिक को लाइब जाखते हाएं अपर फिकल ने आखि अख थाक बैं स्थास्ण ख में हाँ भार्वाट्व होग जाखें हें installed तार पर एकन activate, activate क्लिक कुरता होगे, यह सिस्मार कुरता होगे जाखन एकन एकन लगाला से, जो अलड़ी आमार इन्स्टल्ट होई गासे, जो एकन दीए केट दीए Microsoft toolkit 2.5.3 मुथुन, Microsoft toolkit 2.4.3 ताई एकर काज वार रदाघ हेत दसीना एकर काज से, शोधो एकने एकर की टॉल्ड भर्षोण, और 2.5.3 अड़ा हलों नू भर्षोण, अपड़ेट भर्षोण एकी कास रुद अक्टिवेशन है एकाने इनिस्ट्रोल थाग में एकाने इनिस्ट्रोल नाई जो दिवो ता एडर कास दगए तेस्थी न आर एकाना आचे रिलोडार रिलोडार रेक्टा गथा बोल राखी जे जे अपरिंग सिस्ट्म में इनिस्ट्रोल करा नाई आपार पुल राखे जे अपड़िंग सिस्टेमें .NET framework फोर पॉर्पेंट इंस्ट्ल करा नाई शेखाने एटा रान होगाना रिलुडार आर बेशी भागी उन्दूस 8 उन्दूस 8.1 एब उन्दूस 10 ए फोर पॉर्पेंट अल्रेडी डिपल्ल हावे इंस्ट्ल करा थाके शेखान मों एकना अलादा इंस्ट्ल कर लागेना .NET framework .NET framework इंस्ट्ल कर पॉर तार पॉर एटा रान होगे युद्यो एकने आलादा गोरेब इनिस्ट्ल कर लागे है तार व्यूरान सट्मिस्ट्र, एडमिस्ट्र शेखान इसमा कर ता हावे एकाने देखों जे एकाने बोल्ते से जे वीन्डोस एक्टिव करा जों ताह एकाने वीन्डोस एक्टिव करा पर एकला चेक उठाईद आर पर एवस्ता एकाने अक्टिव एक्टिव किलिक करबो यस इसे दर पर कीश में बोट करता होगे आमार इक्टिव आगे अक्टिव होगेश है ताहार लां प्रोजन नाहीं तो तो बोच देखते हैं विन्डोस एक्टिव एक्टिव इसे आक्टिव एक्टिवेट् ट्युक्ताले अपने भाव्यो अपने अपने अन Kennon s7.18 इ अधेली गृष्टार्ण अामार लृष्य।। अपने जना, अटने जना जना यहांने जना वुन्डोस एकाने देखुन Microsoft Office 2016 तरब 2015 अथ 2014 अपने जेकुन अरक्टा इन चींटर बिदे जेकुन अरक्टा इन इस्टोल पर ठाकले आपने एकाने जस्ट वो एकाने किलिक कोरार पर शाधे शाथे शाथे आपने वुन्डोस तरा Microsoft Office तरा एक्टिव है जाबे आर एक्टिव अथ बुले रखे आपने जेकुन अपर्टिक सिस्टम चलान ना कानो एई चार्टा सप्रण दारा एक्टिव करते पार बेन शीटा चाही होग नाकान कि दार आपने चार्टा सप्रण दारा पीशी आक्टिव करते आरुउड़ आर आर एक्टिव कोड़े रखे जोधी आपने आपने काजे लेगे था कि उस होग लेगे था कि देफोले लगोश्यूई लाइक कोमेंट श्यार एनट सब्सक्रीब ब्रतो बना झांक्स वर वसिंग